नमस्कार दोस्तों मैं मनू आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल दारे सीटी पे दोस्तों आज हम बात करेंगे आने वाले महीने में टेहवार और रेलवे यात्री के अत्रिक्त भीर को देखते हुए उत्तर मध्य रेलवे परियागराज मुख्याले से चार विसस जोरी ट्रेंड चलाने का निर्ने लिया गया है जो कि एक अक्तुबर से आपको देखने को मिलेगी तो चलिए जानते हैं वहाँ चार जोरी विसस ट्रेंड कौन सी है तो दोस्तों यह चाख रेमी जो की लखनाओ के लिए चलाई जाएंगी और लखनाओ से चलींगी जो आपको एक अक्तोवर से अगले वाले अगले आदेश तक आपको देखने को मिलेगा जो इंटर सीटी स्पेशल के रूप में चलाई जाएंगी इन में से पहले नंबर पे है जहां 018-03 जहांसी लखनाओ इंटर सीटी स्पेशल जो जहांसी से चोबच के पनरा मिनत पे खुलके दोपहर के बारा बजे लखनाओ पहुचेगी जो मौत, ओरई, कालपी, गोविनपूरी, कानपूर, उन्नाओ के रास्ते जाएगी यही गारी डाउन में 018-04 लखनाओ जहांसी इंटर सीटी स्पेशल के रूप में 16 बज के 40 मिनत पे खुलके, रात के 22 बज के 35 मिनत पे जहांसी पहुचेगी तीसरे और चौथे नमबर की त्रेन की बात करें तो यहागारी 02180 आगरा पोर्ट से लखनाओ जंगसन इंटर सीटी स्पेशल के रूप में चलेगी जो आगरा पोर्ट से सुबा के 5 बच के 45 मिनत पे खुलके लखनाओ जंगसन 11 बच के 40 मिनत पे पहुचेगी जो भाया यमना ब्रीज, कुंदला, फिरोजा बासी, कोहाबाद, इतावा, रूरा, पनकी, कानपूर, उननाओ के रास्ते लखनाओ जंगसन 11 बच के 40 मिनत पे प में 02179 लखनाओ जंगसन आगरा पोर्ट इंका सिटी स्पेशल के रूप में 15 बच के 55 मिनत पे खुलके 21 बच के 55 मिनत पे आगरा पोर्ट पहुचेगी, तो दोस्तों यह गारी अगर वर्टमान की बात करें, तो यह गारी एकजाम स्पेशल के रूप में चलाई जा रही है जो की 30 इस महिने के आखरी 30 तारिक टक चलेगी, फिर यही गारी को इकजाम स्पेशल से बदल कर इंटर सिटी स्पेशल के रूप में अगले आदेश तक चलाने का प्रस्ताव जारी किया गया है, उत्रिक्त यात्री गन इन रेल उपलब्द दिबो, उत्रिक्त यात्री गन इस ट्रेंद पर यात्रा कर सकते हैं, इस ट्रेंद पर यात्रा करने के Lige COVID-19 के संबंद नियमों वह अधिशा निद्वसों का पालन करना होगा, और इसमें संजोईत जितने भी बोगिया रहेगी, सभी रिजर्व के टेगरी की बोगिया रहेगी, जिस पर चाहनने से पहले आपको reservation कराना पड़ेगा तो दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कि पर लाइक, share, comment करके हमें जरूर बताएं आने वाले next update के लिए हमारे चैनल को subscribe जरूर करें